So hello everyone, welcome once again. और आज हम करने वाले हैं स्टार्टिंग एक नई सीरीज़ की, जो कि आपकी KVS के लिए pedagogy की सीरीज़ होगी यहाँ पे। और इसको मैं इन टॉपिक्स को खुद एकदम टॉपिक वाइज हम लोग चलेंगे। और जैसे कि आपका फर्स्ट टॉपिक जो है, जैसे कि आप देख पा रहे हैं, इसमें आपके पाँच सेक्शन हैं और पाँचों सेक्शन से आपके सिक्सटी मार्क्स के क्वेश्चंस जो हैं आने वाले हैं यहाँ से। तो हम एक एक टॉपिक को अपने कवर करते हुए समझेंगे बिल्कुल अच्छे से चीज़ों को। और चलिए तो फिर स्टार्ट करते हैं। और आज की क्लास आपको कैसी लगी, क्योंकि एक मेरा छोटा सा प्रयास था, आप लोग मुझे ज़रूर बताइएगा। और इसमें कोई अगर आपको लगता है कि आप कोई सजेशन देना चाहते हैं तो वो भी मुझे कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइएगा। ओके, तो चलिए फिर स्टार्ट करते हैं। क्लास को पूरा देखिएगा। और इसी तरीके से आपके वहाँ पे जो जिस तरीके से हमारा सेक्शन ए है, बी है, सी है, सभी को हम कवर करते हुए चलेंगे। और आप सभी को पता भी चल गया होगा कि जैसे कि बहुत सारी न्यूज़ आ रही हैं कि आपका जो एग्ज़ाम है वो लगभग फेब फेब या मार्च में स्टार्ट हो जाएगा। तो इसलिए अपनी तैयारी को मतलब छः से सात घंटे आराम से पढ़ना स्टार्ट कर दीजिए अगर आपको सच में मतलब ये एक सीट अपनी निकालनी है। अदरवाइज़ अगर आपको नहीं तो फिर कोई बात नहीं है। जो सीरियस कैंडिडेट्स हैं वही इस वीडियो को देखें, क्योंकि इसमें हम पॉइंट टू पॉइंट बात करने वाले हैं। ओके, तो चलिए फिर स्टार्ट करते हैं हमारी आज की क्लास को। ओके, तो सबसे पहले जैसे कि आप देख पा रहे हैं कि आपका सेक्शन क्या है, ए सेक्शन है, फिफ्टीन मार्क्स का आपका एक सेक्शन है, ये फर्स्ट वाला। इसमें क्या है, अंडरस्टैंडिंग द लर्नर, यानी कि जो बच्चे होते हैं, जो लर्नर होते हैं, जो स्टूडेंट्स होते हैं, उनको आपको क्या है, एज ए टीचर आपको उनको समझना आना चाहिए, आप उन्हें समझते हो या नहीं समझते हो। ओके, तो उसी लिए आपको पता होना चाहिए कि बच्चों की ग्रोथ कैसे होती है, बच्चों का development कैसे होता है, maturation यानी कि परिपक्वता क्या होती है, तो किस तरीके से आपको बच्चों को वहाँ पे डील करना है। क्योंकि ये आपका सिक्सटी मार्क्स जो है वो आपका pedagogy से रिलेटेड है, यानी कि ज़्यादातर आपके अंदर वो एक टीचर मतलब देखना चाहते हैं कि आपके अंदर टीचर वाली जो क्वालिटीज़ होती हैं वो है या नहीं है। ओके, तो चलिए फिर हम स्टार्ट करते हैं। देखेंगे हम सबसे फर्स्ट अपना कॉन्सेप्ट ऑफ ग्रोथ। तो सबसे पहले हम देखेंगे कि ग्रोथ क्या होती है। ग्रोथ होती है आपकी वृद्धि। ग्रोथ को हिंदी में हम क्या कहते हैं, वृद्धि कहते हैं। यानी कि वृद्धि किसमें, आपकी शारीरिक जो भी बनावट है जिसमें यानी कि फिजिकल जो एस्पेक्ट्स हैं आपके, जैसे आपका भार हो गया यानी कि वेट हो गया, आपकी हाइट हो गई, तो इन सब का जो बढ़ना होता है वो आपका किसके अंतर्गत आता है, वो आपका आता है ग्रोथ यानी कि वृद्धि के अंतर्गत। Growth is a physical and quantifiable process in development, यानी कि जो आपकी ग्रोथ होती है वो एक फिजिकल यानी कि शारीरिक और क्वांटिफिएबल यानी कि जिसको मापा जा सकता है, जिसकी हम नाप कर सकते हैं यानी कि जिसको मेज़र कर सकते हैं, वो एक प्रोसेस होती है development में। यानी कि development का एक छोटा भाग क्या है, वृद्धि है। और development आपका क्या है, development आपका जो है एक ब्रॉड डोमेन है, यानी कि जो वृद्धि है वो आपकी development के ही अंदर आ जाती है। Okay, an example being the change in height, you get physically taller and This is measurable, यानी कि जो आपकी हाइट बढ़ती है, जो आपकी फिजिकली यानी कि शारीरिक चेंजमेंट होता है, आपकी हाइट बढ़ती है, आपका वेट बढ़ता है, तो इन सारी चीज़ों को हम क्या कर सकते हैं, मीज़र कर सकते हैं और इसी को हम क्या कहते हैं, वृद्धि। तो वृद्धि आपकी मूर्त होती है, यानी कि वृद्धि को आप देख सकते हो, वृद्धि जब होती है तो आप उसको ऑब्जर्व कर सकते हो, देख सकते हो, बट विकास में ऐसा नहीं होता है, क्योंकि विकास जो है एक ब्रॉड डोमेन है और विकास के अंतर्गत ही आपकी जो ग्रोथ है वो आती है। ओके, आपकी ग्रोथ होती है वो आपकी जीवन पर्यंत नहीं चलती है, जबकि विकास आपका क्या है वो आपका जीवन पर्यंत चलता है। तो जो आपकी ग्रोथ होती है ये एक टाइम के बाद रुक जाती है। ओके, जैसे ही बच्चा मैच्योरिटी प्राप्त कर लेता है तो वैसे ही आपकी ग्रोथ क्या है, रुक जाती है। एडोलेसेंस में बच्चा जो है अपनी मतलब हंड्रेड परसेंट जो उसकी ग्रोथ होती है वो जहाँ नाइन्टी नाइन परसेंट मतलब लगभग हो जाती है उसकी। ओके, उसके बाद हम चलेंगे maturation. अब देखते हैं maturation में क्या डिफरेंस है। तो maturation एंड ग्रोथ बहुत ही मतलब कनेक्टेड हैं दोनों एक दूसरे से, समझते हैं हम इसको। What is maturation? Maturation यानी कि परिपक्वता, means when certain functions are performed by mind and body automatically we say that one has attained maturity. देखो मैच्योरिटी का सीधा सीधा मतलब होता है बढ़ना। जैसे कोई बच्चा होता है तो वो बढ़ रहा होता है, है ना, तो हम कहते हैं कि बड़ा हो गया है। तो बड़ा होना यानी कि मैच्योर होना। Mature means when certain function, यानी कि कुछ ऐसी चीज़ें जिन जो कि अपनी अचानक ही उन मतलब जैसे कि बच्चा है, कोई छोटा सा बच्चा है, ठीक है, तो कैसे वो अपने आप बढ़ता जाता है और किस तरीके से फिर वो उसके हाथ पैर वो खड़ा होने लगता है, है ना, उसके बाद फिर वो चलना सीख जाता है। तो ये जो परिवर्तन आ रहा है ये क्या है, ये मैच्योरिटी है। ओके, ये वृद्धि से ही रिलेटेड है, लेकिन इसको हम क्या कहेंगे, मैच्योर होना, है ना। Automatically we say that one has attained maturity. Maturity आपकी क्या होती है, मैच्योरिटी आपकी फिजिकली भी होती है एंड मेंटली, जैसे कि विकास होता है उस तरीके से भी होती है। तो maturation आपकी कितने टू टाइप्स की मैच्योरिटी यहाँ पे होती है। ओके, जैसे कि फर्स्ट है आपका फिजिकल, तो a child goes through some distinct physical maturity as they progress through all their development stages, यानी कि जब जो उसकी स्टेजेस, यानी कि किस टाइम पे वो कितना बढ़ जाएगा, जो अपनी स्टेजेस को, जैसे पहले बच्चा छोटा होता है फिर उससे बड़ा, उससे बड़ा, इस तरीके से वो किशोरावस्था एडोलेसेंस तक पहुंचता जाता है। तो ये जो एक फिजिकल एस्पेक्ट होता है maturation का, वो होता है through some distinct physical maturity as they progress through all their development, यानी कि उनका जो development होता है ग्रोथ में भी, वो उनका क्या होता है, फिजिकल मैच्योरिटी यहाँ पे होता है। ओके, उसके बाद होती है कॉग्निशन मैच्योरिटी, यानी कि cognitive development is the processing One second. Cognitive development is the processing of information, language development, memory, reasoning. यानी कि देखो अब जैसे कि आप कैसे जानोगे कि कोई बच्चा जो है वो कॉग्निशन यानी कि माइंड से, कॉग्निशन का सीधा सीधा मतलब किससे होता है, माइंड से होता है। तो माइंड से यानी कि कोई बच्चा जो है वो मैच्योर हो गया है, हम कहते हैं ना समझदार हो गया है, तो वहीं से रिलेटेड है आपका मैच्योरिटी का। ओके, तो cognitive development is the processing of information, language development, memory, reasoning. यानी कि उसमें जब ये सारे गुण आ जाते हैं तो हम कहते हैं कि बच्चा जो है आपका मैच्योर हो गया है। क्या आ जाता है, इंफॉर्मेशन यानी कि लैंग्वेज आ जाती है, उसके development उसका होता है, मेमोरी विकसित होती है उसकी, रीजनिंग यानी कि तर्क आ जाता है उसके अंदर, तो उसका जो होता है कॉग्निशन maturation उसमें आ जाती है। ओके, चलेंगे हम अपने नेक्स्ट एस्पेक्ट पे जो कि है आपका development. तो development क्या होता है, development आपका होता है क्वालिटेटिव, यानी कि जहाँ पर आपके क्वालिटेटिव चेंजेस होते हैं, क्वालिटी में चेंज आता है, आप उसको मीजरेबल यानी कि जो चेंजेस होते हैं वो मीजरेबल नहीं होते हैं। ओके, यानी कि एक कॉम्प्रिहेंसिव पैटर्न में, एक कॉम्प्रिहेंसिव टर्म है आपका development. development में क्या होता है, यानी कि आपके सारे ही एस्पेक्ट्स आ जाते हैं, आपका फिजिकल है, कॉग्निशन है, इमोशनल है, है ना, पर्सनालिटी development है, बिहेवियर है, आपका जो सब में जो चेंजेस आते हैं वो आपके किससे रिलेटेड होते हैं, वो आपके विकास से रिलेटेड होते हैं। ओके, तो वृद्धि भी है, वो आपकी वृद्धि और मैच्योरिटी भी आपकी किसके अंदर आ जाती है, विकास के अंदर आ जाती है। हमने कौन कौन से टॉपिक्स आज कर लिए हैं, कॉन्सेप्ट्स ऑफ ग्रोथ हो गया हमारा, maturation हो गया एंड development हो गया। अब हम कल करेंगे principles and debates of development, यानी कि जो आपके development के क्या सिद्धांत होते हैं, किस तरीके से development आपका होता है और उस पर क्या क्या डिबेट्स हैं, यानी कि किस किस ने अपनी कौन कौन सी बातों को कहा है इसके बारे में। ओके, तो आई होप फ्रेंड्स आपको क्लास पसंद आई होगी और जैसी भी आपको लगी है तो आप मुझे कमेंट सेक्शन में अपना फीडबैक ज़रूर दीजिएगा और इसी तरीके से आपकी ये सीरीज़ चलती रहेगी और जितना भी मुझसे हो सकेगा मैं चीज़ों को और भी बेहतर तरीके से पेश करने का प्रयास करूँगी। ओके, तो लाइक शेयर सब्सक्राइब आप कर सकते हैं, आपके अपनी इच्छा पर है, कोई बाध्यता नहीं है। ओके, और कैसा लगा आपको सेशन मुझे ये ज़रूर बताइएगा, ताकि मैं आप लोगों का फीडबैक चाहती हूँ, ताकि मैं इसमें और भी सुधार कर सकूँ चीज़ों में, और आपको क्या-क्या यहाँ से मतलब समझ आया या क्या आपको लगता है कि मुझे सुधार करना चाहिए, तो आप मुझे कमेंट सेक्शन में बताइएगा। ओके, थैंक्स फॉर वॉचिंग। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में कुछ मोस्ट इंपॉर्टेंट अपने टॉपिक के साथ। तब तक के लिए आप सभी अपनी तैयारी को कंटिन्यू करते रहिए। Okay, thanks for watching.